यूपी बोर्ड एग्जाम 2023 के लिए class 10th ScienceSK के पेपर में biology के मोस्ट इंपॉर्टेंट विस्तृत प्रश्न लेकर के आए हैं और जो प्रश्न हम आपको बताएंगे इन्हीं प्रश्नों में से सभी प्रश्न फंसेंगे। तो very most important long questions लेकर के आए हैं। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन कौन सा इंपॉर्टेंट है। देखिए पहला क्वेश्चन है पाचन तंत्र अथवा आहार नाल। पाचन क्या है, पाचन तंत्र का नामांकित चित्र बनाकर पूरा वर्णन कीजिए, इस तरह से पूछते हैं। या फिर आहार नाल, मनुष्य की आहार नाल का सचित्र वर्णन कीजिए, तो इस तरह से पूछा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बार बार पूछा जाता है, तो इसका चित्र भी बनाना मैं बता दूंगा और इस पर फुल वीडियो मेरे चैनल में अपलोडेड भी है, आप चित्र सहित जाकर के समझ सकते हैं आसान भाषा में। फिर देखिए दूसरा प्रश्न है मनुष्य के हृदय की रचना तथा कार्यविधि। कभी-कभी बाह्य रचना पूछ लेते हैं या फिर आंतरिक रचना मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आंतरिक संरचना हृदय की मोस्ट इंपॉर्टेंट है और कार्यविधि भी, और बहुत ही आसान सी भाषा में चित्र सहित मैंने समझाया हुआ है और ये आएगा ही आएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। फिर अगला है उत्सर्जन और नेफ्रॉन की संरचना। या तो उत्सर्जन तंत्र आ सकता है, अगर पाचन तंत्र नहीं आता है तो फिर पूछेगा कि मनुष्य का उत्सर्जन तंत्र, यानी उत्सर्जन किसे कहते हैं, पहले पूछेगा उत्सर्जन किसे कहते हैं, तो उत्सर्जन की परिभाषा बताएंगे और इसके बाद उत्सर्जन तंत्र का नामांकित चित्र की सहायता से वर्णन कीजिए, तो पूरा किडनी वगैरह बना करके सब पूरा बताना होगा। इस पर फुल वीडियो अपलोडेड है और डिस्क्रिप्शन में लिंक मैंने दे दिया है, इसकी भी, इसकी भी और इसकी भी। आप उस लिंक पर क्लिक करके इन सभी वीडियो को डिटेल से समझ सकते हैं, या फिर आप कहेंगे तो हम फिर से वीडियो बना देंगे। और अगर उत्सर्जन तंत्र नहीं आता है तो उसकी जगह पर नेफ्रॉन की संरचना पूछी जाएगी। ये नेफ्रॉन जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, नेफ्रॉन जरूर आएगा, चाहे चित्र ही बनाने को आ जाए या फिर इसकी क्रियाविधि पूरा लिखने को आ जाए, तो उत्सर्जन तंत्र या फिर नेफ्रॉन की संरचना अवश्य पूछी जाएगी, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कह लीजिए वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। फिर अगले क्वेश्चन पर आते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है मेंडल के आनुवांशिकी के नियम। तो प्रश्न पूछा जाता है कि आनुवांशिकता किसे कहते हैं, तो पहले आनुवांशिकता किसे कहते हैं ये बताइए, फिर मेंडल के आनुवांशिकी के नियमों का उल्लेख कीजिए, या फिर प्रभाविता का नियम कहीं पूछ लिया, प्रभाविता का नियम, या फिर पृथक्करण का नियम पूछ लिया, या फिर स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम पूछ लिया, तो अलग-अलग भी पूछा जाता है। और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आएगा ही आएगा, इस पर कुछ ना कुछ अवश्य आता है, चाहे प्रभाविता का नियम आ जाए, चाहे पृथक्करण का नियम आ जाए, या फिर इन दोनों का नियम आ जाए, या फिर आनुवांशिकी के तीनों नियमों को पूछा जा सकता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इस पर प्रश्न आना ही आना है, इसको तैयार कर लीजिए अच्छी तरह से। और फिर अगला है पुष्प की संरचना, स्ट्रक्चर ऑफ फ्लावर। तो पुष्प की संरचना बहुत ही अच्छी तरीके से मैंने समझाया हुआ है, डिस्क्रिप्शन में इन सभी के लिंक दे दिए हैं, आप जाकर के देखिए और एक बार में ही समझ में आ जाएगा। और एक प्रारूपिक पुष्प की संरचना पूछी जा सकती है, या फिर केवल नामांकित चित्र बनाने को आ सकता है। तो नामांकित चित्र कैसे बनाएं आसान सी भाषा में और सही सही कैसे नामांकन करें, उसको भी मैंने बताया हुआ है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। फिर अगला प्रश्न है परिवार नियोजन।
तो परिवार नियोजन या फैमिली प्लानिंग जो है ये टेंथ क्लास के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है और परिवार नियोजन पर फुल वीडियो भी अपलोडेड है और इस पर प्रश्न आना ही आना है। तो इस तरह से प्रश्न आता है कि परिवार नियोजन क्या है, इसको कैसे नियोजित करेंगे या परिवार नियोजन की स्थायी विधियों का उल्लेख कीजिए। पूछा परिवार नियोजन क्या है और परिवार नियोजन की स्थायी विधियों का उल्लेख कीजिए। तो स्थायी विधियां कौन सी हो जाएंगी? वैसेक्टोमी और ट्यूबेक्टोमी हो जाएंगी। तो इन पर फुल वीडियो अपलोडेड है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप लोग जाकर के देख लीजिए और आना ही आना है इसको। फिर अगला क्वेश्चन है लिंग निर्धारण। तो लिंग निर्धारण में पुरुष में एक्स वाई, स्त्री में एक्स एक्स गुणसूत्र थे और इस तरह से इसका लिंग निर्धारण किया गया था। ये देखिए एक्स एक्स हो जाएगा, फिर ये एक्स एक्स हो जाएगा और फिर जब वाई से क्रॉस करवाएंगे तो एक्स वाई और इसके वाई से तो एक्स वाई। तो इस तरह से ये पुत्र, इसको भी मैंने बताया हुआ है डिटेल से और मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अच्छे से आपको इसमें लिखना भी होगा और इसके बाद ये क्रॉस भी आपको बनाना होगा और इंपॉर्टेंट है, आ सकता है। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है प्रकाश संश्लेषण या वाष्पोत्सर्जन का। तो अगर प्रकाश संश्लेषण आता है तो वाष्पोत्सर्जन हो सकता ना है। प्रकाश संश्लेषण की प्रकाशिक अपक्रिया कभी कभी पूछते हैं कि प्रकाश संश्लेषण किसे कहते हैं, इसकी प्रकाशिक अपक्रिया का उल्लेख कीजिए, या फिर कह दिया प्रकाश संश्लेषण किसे कहते हैं, इसकी अप्रकाशिक अपक्रिया का उल्लेख कीजिए, या फिर अगर ये नहीं आता है तो वाष्पोत्सर्जन क्या है और वाष्पोत्सर्जन को प्रभावित करने वाले कारकों का उल्लेख कीजिए। इसी तरह से प्रकाश संश्लेषण को प्रभावित करने वाले कारकों का उल्लेख कीजिए, ये आ जाता है। तो ये long question में प्रश्न पूछे जाते हैं। ये सभी जितने भी मैंने बताए हैं ये सभी long question बताए हैं और ये वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसी में से सब कुछ आएगा। फिर अगला क्वेश्चन है, फिर अगला क्वेश्चन है रंध्र और इनका खुलना तथा बंद होना, यानी रंध्र किसे कहते हैं या रंध्र क्या होते हैं और रंध्रों का खुलना तथा बंद होने की प्रक्रिया या इनके खुलने तथा बंद होने की जो प्रोसेस होती है वो कैसे होती है। बहुत ही आसान सी भाषा में इसको समझाया हुआ है और इसमें से कुछ ना कुछ तो आना ही आना है, चाहे खुलना और बंद होने की प्रक्रिया ही क्यों ना पूछी जाए। फिर अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन है लैमार्कवाद और इनकी आलोचना। कुल मिलाकर के लैमार्कवाद मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको तैयार कर लीजिए और ये आएगा ही आएगा। अगर नहीं आता है तो फिर डार्विनवाद आना ही आना है। ये दो वाद आप उस चैप्टर से तैयार कर लीजिए या जैव विकास से इन दो वादों को तैयार कर लीजिए और इन्हीं दो वाद पर क्वेश्चन आ जाएगा। तो वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको भी अच्छी तरह से तैयार कर लीजिए। फिर अगला क्वेश्चन है नवीकरणीय और अनवीकरणीय पदार्थ क्या होते हैं। चाहे इस पर अंतर पूछ ले तो अंतर भी मेरे चैनल में अपलोडेड है, डिस्क्रिप्शन में इन सब की लिंक दे रखा है, आप वहां से भी जाकर के इसको देख सकते हैं। नवीकरणीय पदार्थ क्या होते हैं, अनवीकरणीय पदार्थ क्या होते हैं, दोनों में अंतर भी समझाया गया है। इस तरह से कुल मिलाकर के तेरह क्वेश्चन लॉन्ग वाले बताए हैं और इसी तेरह क्वेश्चन में से सभी क्वेश्चन फंस जाएंगे लॉन्ग वाले। ये long question लेकर के आए हैं, अगले दिन आपको टिप्पणी बताएंगे, शॉर्ट क्वेश्चन बताएंगे, अंतर बताएंगे। उन सभी को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक भी कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर भी कीजिए। धन्यवाद।